नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है infinix smart 4 plus और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूं कि आप अपने मोबाइल में Pattern Lock कैसे सेट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम देख लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले गाइज आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि मेरे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहें। तो अब आपको क्या करना है, सेटिंग पे जाना है और सेटिंग पे जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे स्क्रीन लॉक देखने को मिलेगा, आपको इस पे क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं तीन चार ऑप्शन देखने को मिल जाता है, स्वाइप और पैटर्न, पिन और पासवर्ड। तो यहाँ से आपको जो भी लॉक सेट करना है वो आप सेट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं Pattern Lock set करके आपको दिखाने वाली हूँ। तो पैटर्न पे मैंने क्लिक कर लिया, इसके बाद नेक्स्ट कर दूंगी और यहाँ पे अपना कोई सा भी पैटर्न ड्रॉ कर दूंगी और इसके बाद नेक्स्ट कर दूंगी और इसके बाद दोबारा से ड्रॉ करना है, कंफर्म पे क्लिक करना है और इसके बाद डन पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद मैं बैक करके आपको दिखा देती हूँ। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे Pattern Lock मांगा जा रहा है, तो आप अपना पैटर्न ड्रॉ कर देंगे तो आपका मोबाइल अनलॉक हो जाएगा। तो इस टाइप से आप अपने मोबाइल पे Pattern Lock set कर सकते हैं। तो आई होप गाइज ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेरी है तो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।